ये NCERT Class 7 की हिस्ट्री का चैप्टर 6 है। इस चैप्टर में हम मेनली भक्ति पीरियड के बारे में जानेंगे। भजन, कीर्तन, कव्वाली या फिर भगवान के प्रति इंटेंस डिवोशन, मतलब भगवान के प्रति गहरी भक्ति, ये सारी चीज़ें भक्ति और सूफी मूवमेंट्स की देन है जो एट्थ सेंचुरी में इवॉल्व होने लगा था, डेवलप होने लगा था। बड़े-बड़े राज्यों के उदय होने से पहले अलग-अलग ग्रुप के लोग अपने-अपने देवी देवताओं की पूजा किया करते थे। जैसे-जैसे शहरों का विकास हुआ और ट्रेड और एम्पायर्स, इन सब के ग्रोथ के कारण लोग एक साथ आते गए और इससे नए आइडियाज़ डेवलप होने लगे। जितने भी लिविंग थिंग्स हैं वो अच्छे और बुरे कर्म करते हुए जन्म और पुनर्जन्म के अनंत चक्रों से गुजरते हैं। इस तरह के आइडियाज़ जो थे वो व्यापक रूप से एक्सेप्ट किया जाने लगा। यहाँ तक कि सभी ह्यूमन बीइंग्स जन्म के समय भी इक्वल नहीं होते हैं, इस तरह के आइडियाज़ भी अपना जगह बना लिया था। इस तरह के बिलीफ भी कि किसी नोबल फैमिली या फिर हाई कास्ट में जन्म लेने के कारण सोशल प्रिविलेजेज, मतलब समाज में विशेष अधिकार मिलता है, यह भी बहुत सारे लर्न टेक्स्ट का सब्जेक्ट था। बहुत सारे लोग इस तरह के आइडिया से संतुष्ट नहीं थे और उनका झुकाव बुद्धाज और जैनाज की जो टीचिंग्स थे इसके तरफ हो गया, जिनके अनुसार पर्सनल एफर्ट से, मतलब व्यक्तिगत प्रयास से सोशल डिफरेंसेस को दूर किया जा सकता था और पुनर्जन्म के साइकिल से छुटकारा पाया जा सकता था। बहुत सारे लोग इस आइडिया की तरफ आकर्षित हुए कि अगर कोई व्यक्ति भक्ति भाव से भगवान की शरण में जाए तो भगवान उस व्यक्ति को इस बंधन से मुक्त कर सकते हैं। इस तरह के विचार भगवत गीता में व्यक्त किए गए हैं और यह आइडिया कॉमन एरा के अर्ली सेंचुरीज में, कॉमन एरा मतलब जीसस क्राइस्ट के बर्थ के टाइम से जो एरा चल रहा है उसको कॉमन एरा कहते हैं। तो कॉमन एरा के अर्ली सेंचुरी में यह आइडिया काफ़ी लोकप्रिय होने लगा था। यहाँ पर दिया गया है द बिगनिंग ऑफ भक्ति, भक्ति की शुरुआत। इस पीरियड में निश्चित देवी देवताओं की पूजा का इम्पोर्टेंस बढ़ गया था, जो कि बाद में हिंदुइज्म का प्रमुख पहचान बन गया था। ये जो देवी देवता थे, इसमें शिवा, विष्णु और गॉडेस मतलब देवी जैसे कि दुर्गा, ये शामिल थे। इन देवी देवताओं की पूजा भक्ति द्वारा की जाती थी। एक व्यक्ति का अपने चुने हुए डाइटी मतलब देवी देवता के प्रति जो डिवोशन होता है, जो श्रद्धा भाव होता है, प्रेम भाव होता है, इसी को भक्ति कहा जाता है। व्यक्ति चाहे अमीर हो या गरीब हो या फिर हाई कास्ट का हो, ऊंची जाति का हो या फिर लो कास्ट का हो, चाहे मैन हो या वुमेन हो, वो भक्ति के मार्ग को अपना सकते थे। भक्ति का आइडिया भागवत गीता में भी प्रेजेंट है, जो कि हिंदू का एक पवित्र बुक माना जाता है। बहुत सारे रिचुअल्स के माध्यम से, मतलब बहुत सारे विधि विधान के माध्यम से शिव, विष्णु और दुर्गा को सुप्रीम डाइटीज के रूप में पूजा जाने लगा। साथ ही साथ अलग अलग रीजन्स में भी जो देवी देवताओं की पूजा की जाती थी, उनको भी शिव, विष्णु और दुर्गा का रूप माना जाने लगा। और इस प्रोसेस में लोकल मिथ्स और लीजेंड्स जो किस्से कहानियाँ होती थी, ये पुरानिक स्टोरीज के पार्ट बन गए। और पुराणों में पूजा करने का जो मेथड रिकमेंड किया गया था, उसको लोकल कल्ट जो स्थानीय पंथ होते थे उसमें भी अपनाया जाने लगा। बाद में पुराणों में भी यह उल्लेख किया जाने लगा कि डिवोटीज, भक्त किसी भी जाति से हो, उन्हें भगवान की कृपा प्राप्त हो सकती है अगर वो सच्चे मन से उनकी भक्ति करे। भक्ति की आइडिया इतना पॉपुलर हो गया कि बुद्धिस्ट और जैन जो थे वो भी इस बिलीफ सबको अपनाने लगे, इन मान्यताओं को अपनाने लगे। अब जानते हैं साउथ इंडिया में जो भक्ति की शुरुआत हुई उसके बारे में। सेवेंथ से नाइन्थ सेंचुरी के बीच में nayanars जो कि शैव संत थे और अलवर जो कि वैष्णव संत थे, इनके द्वारा धार्मिक आंदोलनों का नेतृत्व किया गया। ये संत सभी कास्ट से बिलोंग करते थे, जिसमें पुलैयर और पन्नार जैसे अनटचेबल्स भी आते थे। वे बुद्धिस्ट और जैन के क्रिटिक्स थे, मतलब उनके आलोचक थे, और शिव और विष्णु के प्रति सच्चे प्रेम को मुक्ति का मार्ग बताते थे। nayanars और अलवर जिस किसी स्थान या गांव में जाते थे, वहाँ के जो स्थानीय देवी देवता होते थे, लोकल डाइटीज, उनकी प्रशंसा में सुंदर कविताओं की रचना करते थे, फिर उन्हें संगीतबद्ध कर दिया करते थे। 63 nayanars ऐसे थे जो अलग अलग सोशल बैकग्राउंड से बिलोंग करते थे, जैसे कि potters, untouchable workers, peasants, hunters, soldier, ब्राह्मण और चिप्स। इनमें जो ज़्यादा फेमस थे वो थे अप्पर, संबंदर, उसके बाद सुंदरर, उसके बाद मनिका वासागर। उनके गीतों के कंपाइलेशन के दो सेट है, पहला तेवरम, उसके बाद तिरुवाचकम। अलवर संत जो थे वो संख्या में बारह थे। ये भी अलग अलग सोशल बैकग्राउंड से बिलोंग करते थे। इनमें फेमस थे पेरियालवर, उनकी बेटी अंडल, टोंडर डिपोडी अलवर, इसके बाद नमालवर। इनके जो गीत हैं, सॉन्ग्स जो हैं, उसको दिव्य प्रबंधम में संकलित किया गया है, कंपाइल किया गया है। टेंथ और ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच में चोला और पांड्या किंग्स जो थे उन्होंने बहुत सारे धार्मिक स्थल जहाँ इन संतों ने यात्रा की थी वहाँ विशाल मंदिर बनवाया और इस तरह से भक्ति ट्रेडिशन और टेम्पल वर्शिप के बीच में जो लिंक था उसको और मजबूत किया। इसी टाइम पर उनके पोएम्स को कंपाइल भी किया गया था। इसके अलावा अलवर और नैनर के रिलीजियस बायोग्राफी, जिसको कि हेजियोग्राफी भी कहा जाता है, इस सब को भी कंपोज किया गया। आज हम भक्ति ट्रेडिशन के हिस्ट्री को लिखने में ये सब जितने भी टेक्स्ट हैं उनको एज अ सोर्स यूज करते हैं। यहाँ पर मनिकावा सागर के ब्रॉन्ज इमेज को दिखाया गया है और यहाँ पर इनका एक कंपोजिशन है जिसमें इन्होंने अपने और भगवान के बीच रिलेशनशिप को डिस्क्राइब किया है। अब है फिलॉसफी एंड भक्ति, इसको हम अगले वीडियो में जानेंगे।